बिग स्क्रीन में आपका स्वागत है बॉलिवूट अभिनेतरी करिश्मा कपूर और अभिनेता आमिर खान की जोड़ी को कई फिल्मों में देखा गया है लेकिन 1996 में रिलीज हुई इस जोड़ी की फिल्म राजा हिंदुस्तानी दर्शकों के मन पर आज भी बसी हुई है 24 साल पहले रिलीज हुई इस फिल्म को दर्शकों ने खुब पसंद किया था और करिश्मा कपूर के दिन फिर गए थे यह फिल्म एक खास सीन की वज़े से चर्चा में रही थी आईए आपको बताते हैं इस से जोड़ा एक किस्सा साल 1996 में आई इस फिल्म को दर्शकों का खुब प्यार मिला था फिल्म का एक सीन काफी चर्चा में था यह सीन था करिश्मा और आमिर के बीच हुआ किसिंग सीन इस सीन ने उस दौर में खुब सुर्ख्या बटो रही थी करिश्मा ने खुद एक इंटर्व्यू के दौरान राज खोला था कि वो इस सीन को करते हुए बेहत काप रही थी एक इंटरव्यू के दोरान करिश्मा ने बताया था कि राजा हिंदुस्तानी को लेकर काफी सारी यादे हैं लेकिन जब ये फिल्म आई तब लोगों के बीच फिल्म का किसिंग सीन काफी चर्चा में रहा लेकिन शायद वो नहीं जानते हैं कि इस सीन को शूट करने के लिए हमें तीन दिन लग गए थी मैं काप रही थी और ये सोच रही थी कि कब खत्म होगा ये सीन क्योंकि फरवरी के मैने में ओटी में इतनी धंड थी और ये सीन शाम के 6 बजे फिल्म आया गया बता दे की आमिर खान और करिश्मा कपोर स्टारर फिल्म राजा हिंदुस्तानी 15 नवंबर 1996 की रिलीज हुई थी ये फिल्म उस समय में ब्लैक बॉस्टर साबित हुई थी फिल्म उने सिनेमा घरों में रहते हुए कर रिकॉर्ड तोड़े थी फिल्म कानिर्देशन धर्मेंद्र दर्शन ने किया था फिल्म में करिश्मा आमीर के अलावा शुरेस और राय अर्चनापूरन सिंग, जॉनी लीवर, फरीदा जलाल जैसे सितारे भी थे इस फिल्म की कहानी एक शहर की अमीर लड़की और टेक्सी ड्राइवर की प्रेम कहानी पर आधारी थी फिल्म में करिश्मा अपने जन्म दिन पर दोस्तों के साथ छुट्टियां बिताने जाती ह वहीं पर उनकी मुलाकात राजा नाम के टेक्सी ड्राइवर से होती है, इस दोरान दोनों को एक दूसरे से प्यार हो जाता है, हालनकि करिश्मा के पिता उनकी इस शादी के खिलाफ होते हैं लेकिन फिर भी वो आमीर के साथ शादी कर लेती है, यहीं से शुरू होती है फि लाइक, कमेंट, शेयर जरूर करें और इसी तरह किस से जानने के लिए हमारे चनल को सब्सक्राइब करना ना बूलें और देखते रही है बिग स्क्रीन